वेल्कम क्यू तेज एजूकेशन मित्रों मद्यपर्दे सिच्छक पातरता परिच्छा के लिए आज फिर से इस वीडियो में हम 20 महत्पुन प्रशन लेकर आएं और इसी तरह आपको 20-20 प्रशनों की सीरीज में कम्प्लीट पर्रावरण हम आपको टॉपिक वाइज उपलब करनी प्रदूशक ऑप्शन सी इसका सही जबाब अगला प्रशन है कि भारत के किस छेत्र में अधिक्तम भुईसकलन की घटनाय होती हैं तो भारत के कौन से छेत्र में होती हैं भी बुईसकलन की सबसे ज़्यादा घटनाय तो यह होती हैं दोस्तों हेमालाय में वोके हेमाल होने लगता है तो दोस्तों अत्तदिक चारण हैं यह होता ह है कि मिर्दा अपरदन जो है बढ़ जाता है प्रेशन है किया विशाणू जनफ बीमारी है यह या पिर खनिज जनित बीमारी है तो मैं ध्लों प्लैग होती है। एक जीवाणू जनित बीबारी option c इसका सही जवाब है अगला प्रेशन है कि निम ने लिखे तो वाहनिय इधनों मैं से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है तो पर्यावरण स्नेही माना जाता है मित्रों किसको संपीनित प्राक्रतिक गैस अगला प्रेशन है कि गैसी अपसिष्ट इनमें से कौन सा है सबची और फलों के छिलके या फिर घरों की नालियों का गंदा पानी या फिर खेत खल्यानों शे निकलने बाला कचरा या फिर लकड़ी कोईला से जलने वाला धुआ तो मितनों इसका सही जवाब है कि गैसी अपसिष्ट है कौन लकड़ी कोईला से जलने वाला धुआ उप्सन डी इसका सही जवाब प्रशन है कि जोर नियंतरन में आम तोर पर शबशे अधिक प्रियुक की जाने वाली और शधी कौन सी है भया जी बुफेन, बी कॉंप्लेक्स, पेरस्शीटामॉल या फिर लेव फिप्टी टू तो मितनों इसका सही जवाब है उप्सन सी पेरस्शीटामॉल प्रशन है कि भूकंप की तीबरता मापने के यंतर को क्या कहा जाता है बड़ा यासन प्रशन है लेकिन बार बर पूछा जाता है तो इसका सही जवाब होगा दोश्तों सी स्मोग्राफ प्रशन है कि मलेरिया रोग होता है किसकी कारण सबसे पहला बिकल्प, प्लाज्मो डियम फालसी फेरम के कारण एंट अमीवा कारण, रिट्रो वाइरस या फिर साल्मो नेला तो मलेरिया रोग होता है प्यारे दोश्तों प्लाज्मो डियम फालसी फेरम के कारण प्रशन है कि बाए प्रदूशन का कौन सा स्ष्रोत नहीं है सबसे पहला पिकल्प, बाहन, उद्ध्यो, ठोस, अप्सिष्ट या फिर धूल के कारण तो बाए प्रदूशन का इन में से कारण या फिर स्रोत नहीं है ठोस, अप्सिष्ट इसके लाब बाहनों से धूँआ निकलता है और धूल के कड़े ये सभी बाय प्रदूशन के लिए उत्तर दाई प्रशन है कि मच्छरों के प्रजनन की रोकथाम के लिए ठहरे पानी पर तेल डालने की सलाह दी जाती है इसलिए किया जाता है क्योंकि तेल ऑक्सिजन की आपूर्थी को काट देता है जिससे मच्छरों का प्रजनन रोक जाता है जब गंदे पानी पर हम तेल डाल देते हैं तो क्या होता है उक्सियन क्या पूर्थी रुख जाती है और मच्छलों का क्या है प्रजनन रुख जाता है अगला प्रशन है कि निम ने लिखे ती धनों में से कौन सा नियूनतम पर्यावरणी प्रदूशन उत्पन करता है तो नियूनतम पर्यावरणी प्रदूशन उत्पन करता है प्यारे दोस्तों हाइडरोजन अगला प्रश्ण है कि ग्रीन मफलर समंदित है किस से मिर्दा प्रदूशन से बाय प्रदूशन से ध्वनी प्रदूशन से तो ग्रीन मफलर समंदित है प्यारे मित्रों ध्वनी प्रदूशन से प्रश्ण है कि गंगा एक्सन प्लान को लाने का उद्देश निम्न लिखित मैं से किस सुधार है तू है तो गंगा एक्सन प्लान को लाने का उद्देश है मित्रों क्या कि भई जल की गुडवत्ता को सुधारना क्या जल की गुडवट्ता को सुधाना, एक और हमने प्रश्eln में देखा, क्या उदेश से है जल को स्वच बनाना, गंगा को स्वच बनाना, तो भही है जल की गुडवट्ता सुधाना अगला प्रश्ण है कि जल चक्र को नियंत्रित करता है कौन गास स्थल या फिर बन या पलवक या फिर उपर रोही तो पहरे दुश्ट्रों जल चक्र को नियंत्रित करता है वन कौन बन ओकर अपसन बीज का सही जवाब है अगला प्रश्ण है कि चेनोर्विल घटना किस से सम्मंदित है भूई सकलन से भूई कंप से या फिर नाब की दुरगटना है या फिर अमली बरसा है तो चेनोर्विल दुरगटना सम्मंदित है प्यारे दुश्टों नाब की दुरगटना से किसे नाब की दुरगटना से तो ये अनुच्छेद है प्यारे दोस्तों अनुच्छेद एक्यावन एक्यावन ए पर्यावरन सरच्छन को प्रतिक नागरिक के मौलिक करतब के रूप में पहचान कराता है क्या बने कहता है कि पर्यारों का सरच्छन करना पर्तिक नागरिक का क्या है मौलिक करतब है very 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 important प्रशन है प्यारे दोस्तों अगला प्रशन है कि तरुन भारत संग के राजिंद्र सिंग को किस कारे के लिए मैग से से प्रसकार दिया गया है तो प्यारे दोस्तों इसका सही जवाब है, option A, जल सनरच्छन अगला प्रशन है कि भारत में निम्न लिखित में से कौंसी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूशन के मापन से संबंधित है, तो प्रदूशन के मापन से संबंधित है केंदरी प्रदूशन नियंतरन बोर्ड option B अगला प्रशन है कि कोटो पैक्सी एक जागरत जौला मुखी है जो अबस्तित है कहां पर तो प्यारे दूश्तो कोटो पैक्सी एक जागरत जौला मुखी है और ये अबस्तित है एंडीज में option C इसका सही जवाब है प्रशने के LPG के संदर्व में इन मैंसे सत्य कथन कौन सा नहीं है देखिए ध्यान दीजेगा सत्य कथन कौन सा नहीं है ये पूछा है तो LPG के संदर्व में यहाँ पर सत्य कथन नहीं है कि LPG एक स्वच्छ इंधन है इसके अलावा यह एक उच्छ उसमी मान का इंधन है और या नीली जुआला से जलने बाला है, या मीथे नोसरजन करने बाला है, अगला प्रशन है, कि एक वैस का मानम में कुल अस्थियों की संख्या कितनी होती है, तो प्रशन है, कि ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्याले कहां बचतेते हैं, तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मु आर्षेनिक द्वारा जल प्रदूशन सरवादिक कहां पर है यूपी में एमपी में बिहार में या पश्यम बंगाल में तो आर्षेनिक के द्वारा जल प्रदूशन सबस्यादे के प्यारे भईया कहां पश्यम बंगाल में प्रशनिक के बरसा जल शंगरहन क्या है तो बरसा जल शंगरहन है प्यारे दोस्तों बरसा जल का जमाब और भंडारण प्रशन है कि पीने के लिए सुरच्छित जल को क्या कहते हैं तो पीने के लिए सुरच्छित जल को कहते हैं प्यारे दोस्तों पीने योग्य जल प्रशन है कि भारत में ठंगे रेगिस्तान मांसुन से प्र प्रभाबित इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि ठंगे र्यागिस्तान हेमाला की ब्रश्टी छाया में होते हैं तो मित्रों इस वीडियो में किवल इतने ही प्रश्ण उमीद करते हैं यह प्रश्ण आपको बहुत अच्छे लगे होंगे और सभी प्रश्ण परिच्छा के लिए वेरी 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 इंपोर्टन्ट हैं और टॉपिक बाज आपको हम कंप्लेट इस्टेटी मेटिरिल जो करा रहे हैं प्रश्ण इसमें से परिच्छा में आपको मिलने बाला है कमेंट जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ सेयर कीजिएगा पीडियो आप वाटसे ग्रूप में सामिल होकर प्राप्त कर सकते हैं